तो दोस्तो आज बात करेंगे पैर के पंजे में होने वाले दर्द को दूर करने के कुछ घरी लूपचार देखे अकसर आपने देखा होगा बहुत देर तक खड़े रहने से या कोई फिजिकल अक्टिविटी करने से या कुछ लोगों को शरीर में कुछ पोशक्ततो की कमी की बज़े से भी पैर के पंजे में दर्द रहता है अब क्यों ऐसा होता है अगर हम इसके रीजन के और जाएं तो blood circulation का जब दबाओ एक ही तरफ होता है तब भी उससे पैर के पंजे में दर्द होता है इसके अलावा सही धंके जूते ना पहनने से भी होता है या उची हील के जो sandal या जूते होते होने पहनने से भी ऐसा होता है इसके अलावा इसके और भी बहुत सारे कारण होते हैं लेकिन हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि यदि दर्द हो रहा है तो कैसे इसका उपचार करें क्योंकि वही बता सकते हैं कि वास्त्विक रूप में आपके शरीद में किस वाइटमिन्स की कमी है लेकिन इसके अलावा भी मल्टी विटेमिन्स का प्रयोग ज़रूर करें क्योंकि कितनी बार हम अपने भोजन और जो पूसकत तद्यो उनको अप्जूर्ण से दोंको सहीन कुछ करेलू पायों के बारे में बात करेंगे जिन से आपके पैर के पंजो का दर्द असानी से तूर हो सकता है तो देखे सबसे पहली चीज है गर्म और ठंडे पानी का इस्तमाल इसके लिए एक बाल्टी में ठंडा पानी रखें दूसरी बाल्टी में हलका गुंगुना पा लास्ट में अपने पैर को ठंडे पानी में पांस से साथ मिनट के लिए रखकर अपने पैरों को तॉले से पोच दे और कोई भी ओइंट्मेंट या तेल लगा ले अब आप सोच रहे होंगे कि इस तरह से क्या बैनिफिट होगा दिखें ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा दे दर्द बढ़ रहा है तो आप सिर्की का प्रयोग भी कर सकते हैं इसके लिए भी सेम आपको करना है दो बाल्टी पानी लेना है अलग लग पाल्टी में एक में गर्म और एक में ठंडा उसमें आपको थोड़ा सा सिर्का डाल देना और थोड़ा सा समुद्री नमक या सेंध इसके अलावा ये दी बात की जाए कि और ऐसे कौन से उपाई हो सकते हैं जिससे पैर के पंजो की दर्द की समस्या को दूर किया जा सकता है तो देखिए आप बर्फ की जो थेरपी होती है उससे भी सूजन को दूर करने में राहत मलती है इसके लिए आपको क्या करना है प्ले ले उनको एक कपड़े में बान ले प्रभावी छेतर पर उससे थोड़ी देल लगाए ये पैरों के नसों की जो सुन्नता होती है उसको दूर करने में कारगर होता है इसके अलावा दर्द और सूजन इन दोनों को दूर करता है आइस पैक को 10 मिनिट से जादा आपको यूज नहीं करना है क्योंकि जादा उपयोग तंत्रिकाओं और तचाओं को नुकसान पहुचा सकती है तो 5-10 मिनिट प्रोग करें उसके बाद तॉले से इसे पोच कर थोड़ी देर चोड़ दें और उसके बाद कोई भी ओएंटमेंट या नारेल का तेल और खासकर आपक प्रोग कर सकते हैं या आपके पैरों के पंचे के लिए आपकी हड्डियों के लिए बहुत ही जादा फायदे मंद है तो इसका प्रोग आप अपने पूरी ओवर और पैर की मालिश के रूप में जरूर करें इसके लाब़ा लॉंग का तेल भी पैरों के दर्द के लिए बह बहुत फायदे मंद है तो जल्दी राहत पाने के लिए आप जब भी सिकाई करने उसके बाद पैरों में लॉंग की तेल से मसाज करें इससे रक्त का प्रभाह बढ़ेगा और माश पेश्यों को पूरा आराम मिलेगा और एटलीट फूट की समस्या भी दूर होगी यदि आ विशाक्त युग तो पानी बाहर निगालते हैं और रक्त परिशंटरन में सुधार करते हैं और सूजन को दूर करते हैं अब कैसे इसका प्योग करना है सरसों के बीच की कुछ मात्रा को सबसे पहले बीस ले फिर उसे गर्म पानी के बाल्टी में डाल दे अब उसमें अप प्योग आपको मालिश के रूप में करना है जैसे मैंने पहले बता दिया कि आपको नारियल या तिल के तेल में देशी कपूर मिलाना है इसके अलावा दूसरा तेल होता है नेलगिरी का तेल पुदीने का तेल लॉंग का तेल रोजमेरी का तेल यह जितने भी तेल मैंने आ नाम होता है पीडान तक यह भी बहुत अच्छा देल है तो आप इसका उपयोग जरूर करें और अपने पैरों के मालेश 5-10 मिनट डेली खुद से ही करें आप देखेंगे कि आपके पैरों के दर्द आपके पैरों के पंजे का दर्द वह बहुत जल्दी दूर हो जाएगा त कि वीडियो पसंद आ तो इसमें तो शेयर करें और चानल को लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाएं तो फिर मतने हैं तब तक के लिए नमस्कार